पिथौरागढ़ में ट्रिपल मर्डर से मची सनसनी। एक युवक ने परिवार के तीन सदस्यों का बेरहमी से कत्ल कर दिया। मामला गंगोलीहाट तहसील के बुरसम गांव का है। यहां एक भतीजे ने अपनी सगी ताई, चचेरी भाभी और चचेरी बहन का धारदार हथियार से गला रेत कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया। हत्यारा भतीजा अपनी पत्नी के साथ मौके से फरार है। गांव वालों को सुबह इस घटना का पता चला, जिसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस और राजस्व टीम ने तीनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही इस हत्याकांड की जांच भी शुरू कर दी है।
पूरा अपडेट दे दीजिए और पुलिस की ओर से क्या कार्रवाई की जा रही है?
आज गंगोलीहाट में सुबह एक रेवेन्यू के गांव में सुबह एक ही परिवार के तीन महिलाओं का परिवार के ही एक पुरुष के द्वारा जो है एक धारदार हथियार से हत्या की गई है, जिसमें तुरंत कार्रवाई करते हुए सूचना मिलते ही पुलिस टीम को और रेवेन्यू पुलिस की टीम को मौके पर रवाना किया गया था और उस केस को भी हम लोग डायरेक्टली पुलिस को ही हैंडओवर करवाया जा रहा है। इसमें अभी जो अभियुक्त है वो फरार चल रहा है और जिसमें पुलिस टीम के द्वारा जो है जंगल में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। तीनों जो डिजीज्ड हैं उनका अभी पोस्टमार्टम भी चल रहा है और मुकदमा उसमें पंजीकृत कर लिया गया है और अग्रिम कार्रवाई की जा रही है।
पुलिस की कई टीमें हत्यारे की तलाश में जुट गई हैं। सभी सीमावर्ती थाना चौकी बैरियर को चेकिंग हेतु अलर्ट कर दिया गया है। मौके पर जिला प्रशासन और पुलिस मौजूद है। शुरुआती जांच में पूरा मामला पारिवारिक कलह का लग रहा है। हालांकि हत्यारे की गिरफ्तारी के बाद ही हत्या के कारणों का पता चल जाएगा। फिलहाल मृतकों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पिथौरागढ़ से यशवंत महर की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।